अस्सलाम वालेकुम। इस हफ्ते के चौथे mailbox में मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर रूपा। आज का पहला कमेंट, अगर Aftab Iqbal साहब मिनी थिएटर में परफॉर्म करें तो कौन सा रोल करना पसंद करेंगे?
जी।
और द मोर इम्पॉर्टेंट पार्ट, अगर थोड़ा सा डेमो दे दें तो गुड हो जाएगा।
दिखा ना।
वाह,
क्या हुस्न तलब है भाई।
I think आपको आफ्ताब भाई दोहा के किंग का रोल करना चाहिए।
सर बताएं कौन सा रोल करेंगे और डेमो भी तो देना है।
डेमो देना गुड हो
डेमो आपने देना है,
ਭਾਜੀ ਤੁਸੀਂ
जाएगा सर, गुड हो जाएगा, प्लीज
डेमो मोर तो दें प्लीज सर।
ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਮੌਲੇ ਜੱਟ ਦਾ ਰੋਲ ਕਰੋ, ਮੌਲੇ ਨੂੰ ਮੌਲਾ ਨਾ ਮਾਰੇ।
डेमो भी दीजिए।
नहीं, इसी में मेरा सवाल भी है, यानी यंग, जब आप अभी भी यंग हैं वैसे तो, लेकिन आज से कोई डेढ़ सौ साल पहले की बात कर रहा हूं मैं, उस उस वक्त आपका आइडियल क्या था कि एक होता है एक इंसान का मैंने ये करना है, मेरा ये फेवरेट कैरेक्टर है।
मेरा कभी एक्टर कोई मेरा आइडियल नहीं था।
उन्होंने दुनिया से अलग बात करनी है भाई।
नहीं वाकई मैं अगर मैं बनना चाहता,
नहीं कोई एक्टर वैसे ही पसंद नहीं था आपको?
ए, आज थोड़े पसंद है।
नहीं, एक सर्टन रोल्स होते हैं कि मुझे ये करना है, मुझे वो करना है।
तो यही तो मैं पूछ रहा हूँ। ये कोई
जागो, जागो का रोल मैं करता। My most favorite character would have been Jago and I would have done great justice to it, much better than him.
वाह,
जाहिर सी बात है, यही आपने सर रोल तो
ओ यस,
सर I think आप तो हर कैरेक्टर के साथ बहुत अच्छा जस्टिस कर सकते हैं क्योंकि वो हैं ही आपकी क्रिएशन।
ये मेरा चॉइस पूछ रहे हैं ना कि अगर मुझे करना पड़ता तो मैं फिल्म डायरेक्टर बनना पसंद ना करता, एस एच ओ बन के बैठना पसंद ना करता,
जी जी
बिल्कुल सर।
हीरा बनना पसंद ना करता, गब्बर बनना पसंद ना करता, जागो ज़रूर करता। जागो इज़ वेरी गुड।
क्या बात
उधर से भी वो करेक्टर लिया जिसमें झाड़ें पड़ रहे हैं हमें,
पड़ी हमें पड़ी
पढ़ रहे
क्या
झाड़ी पड़ी नहीं हमें
अभी दबके छपके मारने वाला करेक्टर।
हाँ पड़ी।
हम्म
थोड़ा सर डेमो जरा जागो ਦਾ थोड़ा सा जागो का।
नहीं, डेमो ज़रूरी नहीं है। नहीं, जागो का डेमो जागो जो देता है, that's it.
Doctor साहिबा, कैफ़ी और बब्बू, बराए मेहरबानी अपने एक्सप्रेशंस को कंट्रोल में रखा करें,
जी, इससे हिंट मिलता है हम दोनों को।
फजूल के हिंट्स देने से परहेज करें।
अच्छा सर, मैं एक वैसे बताऊं, ऐसी
अच्छा सबसे पहले मैं जवाब नहीं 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 नहीं
अच्छा, लेकिन लेकिन लेकिन
ऐसी कोई बात नहीं है।
नहीं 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 सबसे पहले मैं जवाब देना चाहूंगी।
लेकिन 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 धीमे लहजे में दीजिएगा, नाराज ना हो। ये एकदम नाराज हो जाता है।
नहीं नहीं
नहीं नहीं सर,
नहीं, आपने
अच्छा, वर्कअप वाकई होने की जरूरत नहीं है।
देखिए मैं बताता हूँ।
ये जो होते हैं ना, आप यूं समझा करें कि तिफलाना कमेंट्स भी हो सकते हैं।
नहीं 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 सर, इसमें मैं एक थोड़ा सा ज़रूर ऐड करना चाहूँगी कि समटाइम्स ऐसे होता है कि वो ये नहीं कि आप सवाल करेंगे तो आपको जवाब मिलेगा या आप डिस्ट्रैक्ट होंगे। उस वक्त ये होता है कि आप हंड्रेड परसेंट कंफर्म कर चुके होते हैं, आप अक्सर टीज़ करने के लिए सवाल कर रहे होते हैं
जी जी,
हाँ
कि यानी आपको जवाब पता है और आप साइडवेज जान के जा रहे हैं और इररिलेवेंट।
मसलन एक सा, एक साहब ने कहा जी इक्कीस सवाल हो गए हैं। पहली बात तो है कि वो सवाल बीस ही थे, दूसरा बूझ हमने सोलह पे लिया था, उसके बाद हम जो शरारतें कर रहे हैं, वो
हाँ।
जी जी
चेजाबाजी कर रहे हैं, तो हम चाहे पच्चीस पे पहुंच जाए, हम तो
हाँ
अच्छा, और आप
फन क्रिएट कर रहे हैं, शरारतें कर रहे हैं।
आपसे ज़्यादा तो एफ एस जी इंटरेस्ट ले रहे होते हैं चेज़ेबाजी में।
जी जी जी
जी। अब जैसे आप बात कर रहे थे, हम अगर बात करें जब आपने भगत सिंह की बात की तो आप पहले से उस चीज़ पे आ चुके हैं, सिर्फ एक नाम रह गया। अब आप एग्जीक्यूशन का एरिया पूछ रहे हैं, कोई ना कोई चीज़ पूछ रहे हैं, so you have that in mind.
हाँ।
अब मैं इवन ना करूं या हाँ करूं, you already know that.
जी जी एक चीज़ आपने याद दिला दी आपकी गुफ्तगू से, भगत सिंह के एग्जीक्यूशन से एक बात मुझे याद आ गई।
जी
एक तो ये कि भगत सिंह की एग्जीक्यूशन कोट लखपत जेल में ही हुई थी।
ओ
ये जो चौक है ना, शादमान चौक, यहाँ पे अदालत लगी थी।
शादमान जी,
सही सही सही।
शादमान चौक नहीं है वो, सच पूछें तो वो ग्राउंड है जो जी ओ आर थ्री के अंदर है, सराउंडेड बाय हाउसेज।
जी
वहाँ पर हमने क्रिकेट खेल रखी है, मैंने काफ़ी मैचेस खेले हैं वहाँ पे। तो ये वो खाली जगह गालिबन उस वक्त से मिसमार शुदा है जब इसमें अदालत लगी थी। मुझे तो ये भी पता है कि कौन जज था, मैजिस्ट्रेट कौन था। ये एक लंबी गुफ्तगू है।
मतलब this was an answer from my side कि कभी कभी जब हम हंस रहे होते हैं या इस तरह से कैजुअल जवाब दे रहे होते हैं तो वो गेस कर चुके होते हैं, नाम लेने की जगह अक्सर हमें टीज़ कर रहे होते हैं या जान के कहते हैं कि हमें अब हमें डिस्ट्रैक्ट करेंगे। और बब्बू के साथ मैं इसलिए कहूँगी कि अगर बब्बू हंसें या कोई साथ दें तो उनको पता ही नहीं होता,
सही बात है।
हाँ।
तो उनका मैटर नहीं करता। कैफी, आप क्या कहेंगे?
आप बिल्कुल सही बात करी, ऐसा हरगिज़ नहीं कि हम उनको कोई हिंट देते हैं।
जी
अब बात है कि भाई भगत सिंह ही रह गए ना, उन्होंने बोला जी सिख हैं, हाँ जी एग्जीक्यूशन हुई, और सिख भगत सिंह मेरे ख्याल से सिख ही थे, राजगुरु या चंद्रशेखर आज़ाद तो हो नहीं सकते।
अच्छा जी, ये भी एक बात, एथियस्ट, उसने एक मजमून लिखा था जेल से कि मैं एथियस्ट क्यों बना।
सवाल आया है जी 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 Why am I an
बात यह है कि उसके जो कागजात हैं ना, जो उस दौर के मखतूते हैं, हाथ से लिखी हुई पटवारियों की जो डिटेल है उसमें पढ़कर देख लीजिए, उसका मज़हब सिख मज़हब था। अब ये गैर ज़रूरी बात सिर्फ ये बताने के लिए की जाए कि जी उसने मज़हब चेंज कर लिया था, बंदे का मिलान उसे मुख्तलिफ जगहों पे ले जाता है कि मैं एथियस्ट हो गया हूँ, वो बाद में फिर वापस आ जाता है। उसका जो पैदाइशी मज़हब था, जो उसके बाप दादा का था, और वो कन्वर्ट नहीं हुआ इनटू एनी रिलीजन। मतलब कि वो कहता ना जी मैं सिख मज़हब छोड़ के ईसाई हो गया हूँ, तो समझ में आती बात। वो कहे कि जी मैं एग्नोस्टिक हूँ, वो फिर भी सिख कहलाएगा। वो कहे मैं एथिस्ट हूँ, वो फिर भी सिख कहलाएगा, ता वक्त है कि कोई मज़हब चूज़ ना कर ले।
बिल्कुल
तो ये बहस तलब बात है, गैर मुतल्लिका बात है। इतना खुशगवार काम, उसमें आप जब इस तरह की बातें शुरू कर देते हैं ना, बाज़ दोस्त हैं जो इल्मियत झाड़ने की कोशिश करते हैं। अब ये गैर ज़रूरी बात थी, उन्हें खुद भी अंदाज़ा होना चाहिए कि क्या हमें नहीं पता कि उसने ये मजमून लिखा था।
जी
एक और साहब ने जो गालिबन तारीख के टीचर हैं ये स्टूडेंट, उन्होंने कहा कि Bhagat Singh had nothing to do with Jallianwala Bagh, उसे एक और केस में फांसी लगी थी।
जी हम्म
वो केस डिफरेंट था, इसमें कोई शक नहीं, लेकिन वो बहुत बड़ा एक्टिविस्ट था इस पूरी तहरीक में, जिसका हिस्सा था जलियांवाला बाग।
जी सर।
जी।
हमने कभी नहीं कहा कि उससे जलियांवाला बाग की वजह से फांसी, जलियांवाला बाग की वजह से तो फांसी बनती नहीं है, क्योंकि डायर अपनी तबई मौत मरा।
हाँ। जी।
असल काम तो किया था उधम सिंह ने, तो ये और मामला था।
सर नेक्स्ट कमेंट में एक साहब कहते हैं कि हमारे फेमस कॉमेडियन umer sharif साहब बीमार हैं, तो उनकी बल्कि वीडियो भी वायरल हो गया, तो उसके बारे में आप क्या कहेंगे?
मैं उस पर आज भी कारबंद हूँ कि umer sharif पाकिस्तान के टॉप रेटेड कॉमेडियंस में से एक है। उनका सरखेल है, अल्लाह ताला उन्हें सेहत कामला अता करे। मेरी दुआ है कि वो फिट होके वापस फील्ड में आएँ और मेरी बड़ी शदीद ख्वाहिश है कि वो हमारे शो में आएँ, रौनक बख्शें। वो अगर कराची भी बैठे हैं तो हम उन्हें लिंक के साथ लेकर शो का हिस्सा बना सकते हैं। एक बात। दूसरा, doctor Kadeer Khan is also ill, अल्लाह ताला उन्हें भी सेहत कामला अता करे, वो भी पाकिस्तान के बहुत बड़े मोहसिन हैं। हर वो शख्स जिसने किसी न किसी हवाले से पाकिस्तान की इज्जत में, तौकीर में, वकार में और स्ट्रेंथ में इजाफा किया, वो हमारा मोहसिन है और हम उसके लिए दुआ गो हैं।
बेशक। तो व्यूअर्स, ये था आज का mailbox. अब वक्त हुआ है ब्लूपर्स का। हैप्पी वॉचिंग।
ओ लालची क्या होना है, वैसे ये अमेरिका से अफगानिस्तान ने निकल के अच्छा किया।
अमेरिका से अफगानिस्तान।
यार ये क्या हरकत की थी?
सर, कोई नहीं, गलती चाहिए।
अमेरिका से अफगानिस्तान निकला।
नहीं, ये हुआ ना, वो भूल गए। मेरा ख्याल कॉल आ रही है।
हाँ वाह वाह, कितना आर्टिफिशियल किया आपने, गुड।
कितना
यूं करके ना, आओ मेरा फोन आ गया।
और मेरा ख्याल है, यानी वो बज रहे हैं, मेरा ख्याल है कि कॉल आ रही थी, वो बज रहे हैं।
अब मेरा ख्याल है बज रहे हैं तो फोन आ रहा है आपका मेरे ख्याल से।
इतनी आवाजें दी, तुम फिर वही हरकत करते हो, तुम्हारी आदत बन गई है। हट आ रहा, इधर उधर मुँह करो, एक फासले पे जाओ, जाओ जाओ, इधर मुड़ जाओ ऐसे, शाबाश, अब ये पीछे आओ, आंदेश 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 आंदेश, बा बा बा, ब्रेक ब्रेक। अब इसके साथ क्या करूं ये बताएं?
कुछ भी नहीं होना।
तुम्हें सौ दफा बोला है जब मैं मुसीबत में हूँ आपने जो है वो फौरन मुझे
तुमने इस बात का ख्याल रखना है कि मेरी नाफ कहाँ,
तुमने इस बात का ख्याल रखना है कि मेरी नाफ कहाँ पे उतरती है,
कहाँ चढ़ती चढ़ती है।